हेलो दोस्तों, तो हम पढ़ने वाले हैं prime minister के बारे में, यानी कि पीएम के बारे में, prime minister ऑफ इंडिया यानी कि प्रधानमंत्री के बारे में, ठीक है। तो अगर हम देखा जाए कि प्रधानमंत्री का उल्लेख किस आर्टिकल में दिया हुआ है, तो प्रधानमंत्री का उल्लेख दिया हुआ है आपका आर्टिकल 74 में। किसमें दिया हुआ है? आर्टिकल, आर्टिकल 74 ए में, ठीक है, 74 वन में दिया हुआ है, ए में दिया हुआ है। इसमें कहा गया है कि राष्ट्रपति की सलाह के लिए एक मंत्री परिषद परिषद होगी जिसका मुखिया कौन होगा? प्रधानमंत्री होगा। अब अगर हम लोग बात करें प्रधानमंत्री की योग्यता के बारे में, प्रधानमंत्री की योग्यता के बारे में कि कौन व्यक्ति प्रधानमंत्री बनने की योग्य है, ठीक है, यानी कि कौन व्यक्ति एलिजिबल है प्रधानमंत्री बनने के लिए। तो पहली चीज़ कि वह व्यक्ति पीएम बन सकता है जो सांसद हो, मतलब बन सकता है जो सांसद हो या फिर सांसद बनने की योग्यता रखता हो, यानी कि संसद का सदस्य हो या फिर संसद का सदस्य बनने की योग्यता रखता हो। दूसरी चीज़ आपका है कि लोकसभा के बहुमत का विश्वास प्राप्त हो। दो चीज़ें होनी चाहिए, सांसद हो या फिर सांसद बनने की योग्यता रखता हो। दूसरी चीज़ लोकसभा के बहुमत का विश्वास प्राप्त हो। तो चलिए बात करते हैं सांसद की। तो सांसद का मतलब है कि वो लोक, सॉरी, अगर हम लोग बात करें पहले कैटेगरी की, तो पहले कैटेगरी में क्या दिया? सांसद। सांसद मीन्स लोकसभा या राज्यसभा, लोकसभा या फिर राज्यसभा दोनों में से किसी का भी सदस्य हो, दोनों में से किसी का भी सदस्य हो, जिसमें निर्वाचित और मनोनीत दोनों आएंगे, ठीक है, जिसमें निर्वाचित और मनोनीत दोनों आएंगे, यानी निर्वाचित सदस्य हो या फिर मनोनीत, मनोनीत सदस्य हो, वो दोनों ही सांसद के सदस्य होते हैं और दोनों के लिए जाएगा prime minister की योग्यता में, यानी कि निर्वाचित सदस्य हो लोकसभा या राज्यसभा का या फिर मनोनीत हो, दोनों में से होगा तो बात बन जाएगी, ठीक है। दूसरा है कि सांसद बनने की योग्यता रखता हो, योग्यता रखता हो, तो सांसद बनने की योग्यता रखता हो, लेकिन जैसे मान लीजिए कि अगर सांसद बनने की योग्यता कोई व्यक्ति रखता हो तो इसका मतलब क्या है, यानी कि पीएम बनने के बाद उसको छः माह के अंदर, जैसे ही पीएम बनता है उसको छः माह के अंदर क्या करना होगा कि संसद का सदस्य बनना होगा, जैसे आपके राजीव गांधी जी बने थे, ठीक है, छः माह के अंदर आपको संसद का सदस्य बनना होगा, जैसे राजीव गांधी बने थे। इसमें क्या होता है कि आप ये भी सोच रहे होंगे कि भैया छः महीना हुआ, जैसे ही छः महीना पूरा हुआ फिर से उनको नियुक्त कर दो, फिर से उनको नियुक्त कर दो, ऐसे करते करते कई साल ले जाओ उनको घिस के, तो ऐसा नहीं हो सकता। संविधान में उल्लेख है कि सिर्फ एक ही बार, यानी कि छः माह तक का ही उनको समय दिया जाएगा, उससे ज़्यादा नहीं दिया जाएगा, ठीक है।
इस बात को ध्यान दीजिएगा। तो पहले चीज़ सांसद का सदस्य हो या फिर संसद बनने की योग्यता रखता हो, दूसरा लोकसभा की बहुमत का विश्वास प्राप्त हो। तो संसद का मतलब लोकसभा राज्यसभा का कोई भी सदस्य हो, मनोनीत हो या फिर निर्वाचित सदस्य हो, ठीक है। अगर हम लोग बात करें, चलिए भाई योग्यता तो बात समझ में आ गई। अब योग्यता हो गया तो अब नियुक्ति कैसे होगी? तो नियुक्ति करता है कौन? राष्ट्रपति। तो नियुक्ति कौन करता है? तो नियुक्ति करता है राष्ट्रपति और शपथ भी दिलवाता है राष्ट्रपति। ध्यान दीजिए, नियुक्ति और शपथ का काम कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। और अन्य मंत्री को, अन्य मंत्रियों को भी नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति ही करता है। तो हम लोग जब मंत्रिपरिषद पढ़ेंगे तो उसमें डिटेल में पढ़ लेंगे कि अन्य मंत्री कौन कौन से हैं, उनको शपथ कौन दिलवाता है, कैसे नियुक्तियाँ होती हैं, ठीक है, सबके बारे में पढ़ लेंगे। लेकिन पीएम की जो नियुक्ति है कौन कराता है? राष्ट्रपति ही करवाता है। शपथ भी कौन दिलवाता है? राष्ट्रपति ही दिलवाता है। अगर हम लोग कार्यकाल की बात करें, किसकी बात करें हम लोग? कार्यकाल की, तो जो पीएम का जो कार्यकाल होता है वो समानता पाँच वर्ष माना जाता है। वैसे देखा जाए पीएम का कोई निश्चित कार्यकाल निर्धारित नहीं है, लेकिन हम लोग क्या मान के चलते हैं? पाँच वर्ष, ठीक है। ये पाँच वर्ष क्यों है? क्योंकि जब लोकसभा राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल पढ़ेंगे, सभी चीज़ें देखेंगे, ठीक है, तो समझ में बातें आ जाएंगी, ठीक है। जो कार्यकाल निश्चित नहीं है वो होता क्या है कि वो लोकसभा की विश्वास पर्यंत पदधारण करता है। कौन? आपका जो पीएम है। अगर इसके हटाने की बात किया जाए या कि यूँ कहें कि पदमुक्ति की बात किया जाए, पीएम की जो आपका पद मुक्ति की बात किया जाए तो पद मुक्ति कई तरीके से हो सकती है। तो पद पद मुक्ति का होगा कि भैया वो त्याग पत्र दे दें, तो भैया त्याग पत्र अगर दे देते हैं तो त्याग पत्र किसको देंगे? तो त्याग पत्र देंगे राष्ट्रपति को। किसको देंगे? राष्ट्रपति को। और राष्ट्रपति ना हो तो, तो राष्ट्रपति में पढ़ाया था कि राष्ट्रपति ने जब उनकी उनका पद खाली होता है तो उनका पदभार कौन संभालता है, तो उस समय जो उनका पदभार संभाल रहा होगा उनको त्याग पत्र देंगे अपना, ठीक है। या फिर मृत्यु हो जाए, त्याग पत्र दे दें या फिर मृत्यु हो जाए, दोनों कंडीशन में उनका पद खाली होता है। लेकिन ध्यान दीजिएगा कि दोनों ही कंडीशन में जो संपूर्ण जो मंत्री परिषद होता है, संपूर्ण मंत्री परिषद क्या हो जाएगी? भंग हो जाएगी, जो जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु के समय हुआ था 1964 में, ठीक है। तो 1964 में जब जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु हुई तो यही कंडीशन हुई थी, यानी कि त्याग पद दे या फिर मृत्यु हो जाए तो पीएम का पद तो रिक्त हो जाएगा, लेकिन होगा क्या कि संपूर्ण मंत्री परिषद का संपूर्ण मंत्री मंत्रिपरिषद भंग हो जाएगी, फिर से उनकी नियुक्तियाँ करनी पड़ेगी। और उसके बाद अगर संविधान के तहत हटाया जाए भाई कि त्यागपत्र भी नहीं दिए, मृत्यु भी नहीं हुई है, उनको हटाना है, तो अविश्वास प्रस्ताव पारित करके पीएम को हटाया जा सकता है। अगर हम बात करें उनकी शक्तियों के बारे में, पीएम की शक्तियों के बारे में, तो पीएम की जो जो मुख्य शक्ति हम लोग यहाँ पढ़ेंगे, तो जो पीएम की सलाह पर राष्ट्रपति क्या करता है, अन्य मंत्रियों को, संघ के मंत्रियों को नियुक्त करता है। यानी कि जो संघ का मंत्री होता है उनकी नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति। किसकी सलाह पे? पीएम की सलाह पे, यानी कि प्रधानमंत्री की सलाह पे। दूसरा है कि वह मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता करता है। जो पीएम जो होता है वो मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता करता है। मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? आपका पीएम करता है। थर्ड है, पीएम की सलाह पर राष्ट्रपति संघ के मंत्रियों को बर्खास्त कर सकता है। पीएम अगर सलाह दे तो क्या करेगा, राष्ट्रपति के संघ के मंत्रियों को बर्खास्त कर देगा, लेकिन पूरे मंत्री परिषद को लोकसभा हटा सकती है। ध्यान दीजिएगा, राष्ट्रपति के द्वारा कौन हटेगा, मंत, जो संघ का मंत्री मंत्री होगा उसको बर्खास्त किया जा सकता है, लेकिन लोकसभा के द्वारा पूरे मंत्री परिषद को क्या कर दिया जा सकता है, हटाया जा सकता है। उसके बाद शक्तियों को देखा जाए तो पीएम, नीति आयोग, ठीक है, राज्य परिषद जैसी संस्था का पदेन अध्यक्ष होता है, ठीक है, पदेन अध्यक्ष होता है। तो ये सारी चीज़ें अभी बहुत सारी उसके पास शक्तियाँ हैं, लेकिन हम लोग जब मंत्रिपरिषद फिर लोकसभा राज्यसभा पढ़ेंगे तो धीरे धीरे इसमें उनकी शक्तियाँ, पीएम की शक्तियाँ आती रहेगी और उसमें आप जोड़ते रहिएगा, ठीक है। उसके बाद आता है एक पद आता है उप प्रधानमंत्री का पद। किसका? उप प्रधान, उप प्रधान मंत्री का पद आता है। किसका आता है? उप प्रधान मंत्री का, जिसको बोलते हैं deputy prime minister, ठीक है, deputy prime minister. तो अगर इनकी बात करें उप प्रधानमंत्री, तो उप प्रधानमंत्री का जिक्र संविधान में किया ही नहीं गया है। यह एक एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल पद है, ठीक है। व्यवहार में स्वतंत्रता के तुरंत बाद से ही इस पद का प्रयोग किया किया जाने लगा। तो सबसे पहले जवाहरलाल नेहरू जो थे मंत्री मंत्रिमंडल में सरदार वल्लभ भाई पटेल को उप प्रधानमंत्री का पद दे दिया, ठीक है। कौन? जवाहरलाल नेहरू। तो पहले अगर ये पूछा जा, जा सकता है कि पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, जो 1947 से लेकर 1950 तक रहे। कहाँ से कहाँ तक? 1947 से लेकर 1950 तक थे, ठीक है। इस बात को ध्यान दीजिएगा। उसके बाद मोरारजी देसाई, चौधरी चरण सिंह, ठीक है, बहुत सारे लोग आए और लास्ट में दो हज़ार दो दो हज़ार चार में आपके लाल कृष्ण आडवाणी जो रहे। उसके बाद तो फिर उप उप प्रधानमंत्री किसी को बनाया ही नहीं गया। वर्तमान में भी कोई उप प्रधानमंत्री नहीं है। ये ये जो प्रधानमंत्री का जो पद है वो पीएम के मानसिकता पे है, उसकी इच्छा हो तो बनाए, उसकी इच्छा ना हो तो ना बनाए। और ये काम किसका करते हैं भाई? तो ये भाई प्रधानमंत्री का ही काम करते हैं। जो उप प्रधानमंत्री होते हैं, प्रधानमंत्री की सहायता के लिए, अपनी सहायता के लिए प्रधानमंत्री क्या करता है कि नियुक्त करता है। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।